25 जुलाई को टेंपू ट्रेवलर में सवार हुए ये हंसते मुस्कुराते हुए tourist, उनको पता नहीं था कि हम कब काल के ग्रास बन जाएंगे। हाँ जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ Kinnaur में हुए हादसे में, लैंडस्लाइड में मारे गए और दुर्घटनाग्रस्त हुए पर्यटकों के बारे में। और इससे शासन और स्थानीय व्यक्ति भी सबक नहीं ले रहे हैं। कुछ उस स्थान की मैं फ़ोटो और वीडियो दिखाऊंगा जिससे आपको पता चल जाएगा कि क्या हो रहा है। ये आज की तस्वीर है और ये हादसे के दिन हुआ था। उस दिन से भी पहले प्रशासन यदि चेत जाता तो ये घटना को कम किया जा सकता था। पहले भी पत्थर गिर रहे बताए जा रहे थे और अब भी चेत नहीं रहे। आज की मैंने तस्वीर साझा की और भी वीडियो में दिखाऊंगा जिससे आपको पता चल जाएगा कि प्रशासन कितना अभी मूक दर्शक बना हुआ है, जो नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये जान माल की जो हानि है उस असहनीय होती है। आप पैकेज देकर उसको आप कम नहीं कर सकते। इस प्रकार ये जो पुल है कितना मजबूत था, जो ताश के पत्तों की भांति एक पत्थर के गिरने से तहस नहस हो गया। अब स्थानीय निवासियों की मजबूरी कह लीजिए, जो इस टूटे हुए पुल, जो 25 तारीख का हादसा, Kinnaur हादसा हुआ, लैंडस्लाइड हुआ, जिसमें sangla और chitkul के बीच में ये वर्षों पुराना जो करोड़ों रुपए का पुल था, जो आने जाने का एकमात्र साधन था, और दोनों के बीच का संपर्क टूट गया। और इसको मैं रिस्क मामला कहूँगा कि जो ये महिला और पुरुष है, जो आपको एक और दो नंबर के द्वारा मैं इंगित कर रहा हूँ, इतनी तेज़ गति से बहती हुई जो baspa river है उसके ऊपर से ये पुल पार कर रहे हैं और हादसा को न्योता दे रहे हैं। इतनी दुर्घटना होने के बावजूद प्रशासन मूक दर्शक बना हुआ है। प्रशासन से मेरी विनती है कि आप इसको संभालें और जो स्थानीय निवासी है उनके लिए वैकल्पिक व्यवस्था करें या जो इनकी आवश्यकता का सामान है वो पहुंचाए। इनकी आवश्यकता पूरी हो जाएगी तो ये पुल पार नहीं करेंगे। जब तक पुल ठीक नहीं हो जाता है तो सरकार से निवेदन है कि इनकी जो दैनिक आवश्यकताओं की जो सामग्री को अवेलेबल कराया जाए और पुल का निर्माण जल्दी से जल्दी इसको सही किया जाए। और पर्यटकों को भी लैंडस्लाइड वाले जगहों के बारे में उनको पहले चेताया जाए, बताया जाए, जिससे वो भी सुरक्षित यात्रा कर सके और अपने पर्यटन को एंजॉय कर सके। वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा है तो ज़रूर चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। जय हिंद, जय भारत।